नमस्ते दोस्तों मैं हूँ नीरज और आप देख रहे हैं बिहार इस्टोडी और उपस्तित हूँ रोजगार परधारी तेखने वीडियो के साथ और आज की जो जनकारी है दोस्त नोटबुक मेकिंग मशीन की हैं और आसानी से आप नोटबुक मशीन को लगा करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं तो कैसे कमाई होगी कैसे यह स्वरजगार शुरू होगा तो बहुत सारी डिटेल्स है जो मैं यह हमारे सामने बैठे हुए हैं अजित जी अडमाइन इंडस्ट्री के निदेशक हैं और करना चाहें तो कैसे शुरू करें गया सबसे पहले मैं अपने भाई वंदू को अपने कंपनी की तरफ से वेलकम करता हूं और आपका भी वेलकम कर रहा हूं अपने कंपनी में जो आप हमारे पास दुबारा आए अगर लोगों को अच्छा लगा हमारा एक प्रोजेक्ट अ इस के चिज को हैं यह सकते हैं अससी ओत्वाद है 5 हर महतने हो vole और मैंने अश्वान कोई जगह नहीं होगा जहां पह अश्तिमाल नहीं करता हो और आसा कोई बंदा भी नहीं हो इसको कभी डूब होया नहीं जा सकता यहीं कभी डूब नहीं सकता आजस्ट यदू ऑक गोल्ड भाई पर आजसे नुगा जैए उसे Deep यहां कभी बिजनेस वहीं है इस बिजनेस को करने का मतलब है कि यह अच्छा अरनिंग पर सकते हैं इसको अस्टार्ट करने के लिए या तो आप हमारे ओफिस में आकर एक बार संपर्क करें हम डिटेल्स में आपको सारी जनकारी देंगे या अभी वीडियो में जो चल रहा है अगर आप उसे अच्छे तरीके से समझ पाएं तो भी ज्यादा बेटर है तो अस्टार्ट करने के मीमम जो है यहां पे नोट्बुक बनाने के लिए क्लिए दो नेसीसरी ऐसाइए होती है इक जो मसीन है वो मसीन है आपको कुम सिन पेपर को कातने की मसीन और दूसरी मसीन जो है वह 있어서 Прींप करने कि मसीन यानि सिर्फ दो मसीन लगा के आप इस डिजनेस को अस्टार्ट कर सकत इसमें दो मसीन का इस्तिमाल होता है यह कटिंग का और स्टिचिंग का मिनिमम दो मसीनों का हो सकता है बट इसमें जो है अगर बात किया जाए तो बहुत सारे मसीने हैं इसमें अब वह क्लाइट के ऊपर निडवर करता है कि क्या प्रूडक्षन चाहते हैं कैसा प्रूडक्षन चाहते कितना घ्रच कर ना चाहते है लुए हम बात करेंगे कि ये जो मसीने उसको बना से मतलब सबसे कम में इसके अगर बात की जाये मेशीनों के प्रकार की तो मसीनों के प्रकार हमारे पास बहुत सारे तरह की है, तो सबसे पहला जो है मसीन वो कटिंग मसीन है उसमे हमारे पास मैन smartest कटिंग भी है सेंइ आटमेटिक कटिंग भी है इसमें साइज भी होता है साइज आपको 18 इंची से लेके 45-46 इंच तक का मसीन आता है हमारे पास और यह सारे मसीनों कि हमारी खुद की मेनुफेक्चरिंग है इसलिए जैसे क्लाइंट कहते हैं उसके अनुसार हम यह मसीने बना के उन्हें प्रोवाइड कर देते हैं हैं तो हमसे मसीन लेके तुरंद के तुरंद अपना रुजगारा स्टार्ट कर सकते हैं हमारे पास सारी कि सारी मसीने स्टिचिंग मसीन भी जो आती है हमारे पास दो तरह की है एक मैनुवल है और एक सेमी आटोमेटिक है आटोमेटिक भी बोलेंगे सेमी आटोमेटिक भी बोलते हैं तो मैनुवल का जो प्रोडक्शन होता है पर दे का वो लगभग अलहाई से 3,000 पीस एक दिन का प्रोड़क सरने तीसरा जो मसीन होता है वो या तो बहुत जारे लोग जो है पैसे की कमी करन डापरेस लेते हैं जो मोडने का काम करता है तो जो डापरेस होता है वो उससे मोड जाएगा और उसके अलावा अगर क्वालिटी बेस्ट मसीने कोपिया देनी है आपको मार्केट में तो उस सारी मसीने हमारे पास मिल जाएगी इसके आलवा भी अगर उससे भी जादा एड़ांस मसीने चाहिए वह भी हमारे पास अर्टी के हृती निचे ऋपी और साथ करेंग हो गया समझ से फिलेडा सकते हैं स्वाइड मुट से Θषiser कितना वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं कितना खपत कर सकते हैं और कहां-कहां उन्हें सेल करना है अगर गाव में लेके जाते हैं तो छोटे सेरिया के लिए डेह ड़ाग-दो लाग तक की मसीने ही सफिसियंट है और एक पूरे जिले को कभर करना है तो फिर तो वो 20 लाग की मस मसीन लेते हैं तो भी कम पड़ जाता है दो चार जीलो को कभर करना है तो और भी हाई क्वालिटी की मसीने हो जाएंगे तो जितना ज्यादा उनको प्रोडक्शन चाहिए वैसी हम मसीने उनको भिलेबल करा देंगे अब बात करें सार इलेक्रिसिटी के बिजली तो चाहिए चाहिए दो मौडल्स है उन मोडल्स को बिजली कि को यह सकता नहीं होती या आप आ्ट्मेटिक है तो कम से कम 2 W से लेके और 6 CW-7 CW तक का करनेक्शन लेना होता है यांगे 2 HP की भी मोटर लगती है उससे high configuration machine में जाएंगे तो लगवक 5 kilowatt का connection ने ना होगा 5 HP का मोटर हो जाता है उससे भी high configuration में जाएंगे तो 7 से 8 HP का मोटर हो जाता है तो ये सारे जो है अलग-अलग होते चले जाते हैं machine के strength के हिसाब से machine के strength के हिसाब से जितना ज्यादा हाइफाई लेंगे उतनी ज्यादा उनको बिजली का हो सकता पड़ेगा तो इसमें लेवर की कितनी जुरूत पड़ती है ये थोड़ा बता दी सर लेवर का जहां तक बात है यानि कि minimum जो है इसमें ऐसे तो काम है वर्क है मसीने है यानि कि अपने घर में भी आप लगा के इसको काम सुरू कर सकते हैं खुद से भी कर सकते हैं बट minimum जो है दो बंदे चाहिए इसमें दो लोग अगर रहेंगे तो ये सारे जो है मसीने अपरेट कर लेंगे एक बंदे जो चाहिए वो सिर्फ और इस्टिचिंग पर चाहिए फूल टाइम के लिए और एक बंदे जो रहेंगे एक आदमी और रहेंगे उनका जो काम होगा वो पूरे जैसे कि कटिंग करने का कटिंग एक दो घंट आप कर लेते हैं तो अड़ घंटे का स्टिचिंग का काम हो जाता है उसके अलावा डाप्तरेश करेंगे याम जा अगर जो भी मसीन लेते हैं यानि कि मोडल के अनुसार अलग अलग जगह की रिक्वार्मेंट होती है बट मिनिमम जो है 200 स्क्वार फीट यानि कि 20 बाई 10 का अगर एक कमरा हुआ तो हमारे स्टार्टिंग एक दो तिन नमर मोडल को आप लगा सकते हैं उसके उपर के मोडल में जाते हैं आप तो कम से कम 500 स्क्वार फीट उसके उपर के मोडल में जाते हैं तो 600 स्क्वार फीट उसके उपर के मोडल में जाते हैं तो 1000 स्क्वार फीट स्कार फिट में तो पूरा जगह तो आपका ले नहीं लेगा मसीन उसमें थोड़ा बहुत तो जगह बचता है तो उसी को वो लोग कर खाने के रूप में तबदिल कर देदें नहीं तो फिर अगल वगल में या उपर में अपना बना के वहीं पर रहाऊस कर दें अब बात करते है सर उतना भी ना बहुत आ बहुत हैं अब बात करते हैं रोम माणाडरिंगा इस भी सबसे पहलाव फेल कर दूसरा चीजह कवर और तिसरा चीज़ वायर यह तीन चीजहों से मिलके आपका कॉपी बन जाता है तो पेपर कभर इस्टेचिंग वायर यह सारा कुछ यानि कि टोटल एटू जेट रो मेटेरियल हमारे पास उपलब्द हो जाएगा इसमें पेपर का जो कीमत आता है वो 35 रूपे से लेके 75 रूपे तक आ जाएगा स такую जाएटओ कि मार्केट में लगवग 100 रूपे है यानी कि सौरुपे केजी में लगवग आप 1000 से 1200 शॉंपीश के बीच में कोपी बना सकते हैं मतलब जाथा ही बनता है लेकिन हम लोग जो है मिनिमुम बता देते हैं मतलब मिनिमम मापको 1000 से बारा सोपी साब बना सकते हैं अब प्रॉफिट और लॉज की करते हैं सर बात कि कितना परसेंटेज तो पर कॉपी अगर देखा जाए तो निकालना मुश्किल होता है प्रॉफिट परसेंटेज की बात करें वो सीधा से दिये हैं कि जो मार्केट में आप 10 रुपे की जो बहुत ज्यादा हो गया बोल रहा है चार सावा चार रुपे के बीच में ही आपका रहता है एक कॉपी का मतलब रेट वह वह भी टोटल लेबर आपका रेंट इलेक्रिसिटी सारा कुछ इंक्लूड करने के बाद आपका उतना आता है और मार्केट में जो रिटेलर हैं वह खरिते हैं डिलर या डिस्टिब्यूटर या मैनुफेक्चरर से तो उनका जो रेट आता है वह साथ रुपे साड़े आठ रुपे इतना तक वह मार्केट से खरिते हैं मार्केट में खरिते हैं डिलर डिस्टिब्यूटर मैनुफेक्चरर से यानि कि मार्जिन का जहां तक पात के जाए मिनिमम इसमें मार्जिन हम इसके लिए लिखित में दे सकते हैं 20% का मार्जिन आपका कभी नहीं जाएगा मिनिमम जो है ऑल टाइम 20% का मार्जिन होगा ही होगा इसमें तो अच्छी बात है सर बहुत अच्छा मार्जिंग भी इसमें है और साथ ही सेल की कुई कम तो कुछ गैडस आप देदीए हमारे दर्श्य को कैसे इसको सुरू करें उसके लिए जो है आप हमारे दिए हूभा करें यह हमारे ओफिस में घॉल करके बहुत सारे मतलब यहां पे डिटेल से ले सकते हैं और विस्ट करेंगे कि अभी हमारा बिहार को तो बाहर जाने से कोई फायदा नहीं है बाहर में जाके भी लोग 5,000, 10,000, 20,000 रुपे कमाएंगे तो हमारे यहां से यह बिजनेस अगर वो अस्टार्ट करते हैं तो मिनिमम जो है उनका मन्थली 25-30,000 कहीं नहीं जाएगा अगर वो मिनिमम से डेल लाक रुपे से भी मसीन का स्टार्ड करते है तो 20-30,000 रुपे वो मिनिममम कमा सकते हैं मतलब एक रिटेल दुकान भी खोलके वो उतना कमा लेंगे अगर वो जितना प्रोड़क्शन पर डेका है मिनिममम हमारे किसी भी मसीन का प्रोड़क्शन तीन हजार पीस है तो तीन हजार पीस अगर वो सेल कर टेते हैं तो 3,000 लावा वी एक कॉपी पर अगर मार्जीन रखते हैं तो तीन हजार रुपे होता है। हम बता रहे थे की जैसे जो कमपी तो बना ही सकते हैं अब कमपी के अलावा भी इसमें बहुत जासे एक गाउं में कोई भी बड़े बुजूर्ड को देखेंगे डायरी लेके चलते हैं अभी डायरी के जबाना तो बहुत ज्यादा खतम हो गया है पहले के जबाने में सबके पैकेट में रहा करता था लेकिन अभी भी वही है पुराने लोग हमारे जीतने हैं वो पैकेट में डाय Tag fu से लेके अभी पिजनेस जयाने कि आपने 술 अब प्रेंटार कर है याँ अगर प्रिंटिंग मसीन आपज़ेंगा करिये इसमें प्रिंटिंग मसीन में आप सेट आता है डिजिनल प्रिंट माता है तो बहुत सारी eclipse आपकर सक्ते हैं आप ये hand will हो गया, posters हो गया, digital print में जैसे बनता है आपका visiting card हो गया, तो ये मतलब printing से related भी आपका सारा काम हो जाएगा, एक सिर्फ printing machine लगा लेने से. तो दोस्तों बहुत सारे सवाल का जबाब आपको मिला होगा इस वीडियो के माध्यम से, और अगर आपको मसील लेनी है, तो अजित जी का phone number या अर्मायन इंडेस्ट्री के निदेशक है, तो अर्मायन इंडेस्ट्री का phone number यहां का address office का मैं डाल दूँगा description में, आप आराम स यहां पर आ सकते हैं, ऐसे मैं आपको बता दूँगा आ आपको बता दीए गा, आपको बता दिया जाएगा, कैसे करना है, क्या करना है, आपको पैकेट जितना लाउ करता है उसी चाहब से अपना मसीन लगाई है जितना आपका बज़्ट है उशी साफसे पना मसीन लगाई है तो दोस्तो आज की जमकारी कैसी लगी कॉमेंट करकaza जरूर बताईएगा, और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेच दोस्त सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा तो आज की जनकारी आज की वीडियो में इतना ही तक आगे भी अपडेट जारी रहेगा